Hello friends, स्वागत है आपका चैनल पे। मैं हूं आपका होस्ट और दोस्त पवन ठाकुर और आप देख रहे हैं चैनल current new jobs. जैसा कि वीडियो के थंबनेल में आपने देख लिया है, इस वीडियो में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं इस सप्ताह सरकारी विभागों में रिक्त पड़े पदों के लिए जो आवेदन आमंत्रित किए गए हैं उसके बारे में जानकारी। अगर आपने पिछले सप्ताह का वीडियो नहीं देखा है तो उस वीडियो का लिंक ऊपर आई बटन में दिया गया है, आप इस पर प्रेस करके पिछले सप्ताह का वीडियो देख के रिक्त पड़े पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह का लाल सब्सक्राइब बटन नीचे दिया गया है, आप उस पर क्लिक करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि आपको हर सप्ताह जो नई वीडियो अपलोड होती है उसका नोटिफिकेशन ईजिली आपके मोबाइल में आपको मिल जाए। अगर आपका इस चैनल के बारे में कोई भी सुझाव है तो आप अपने बहुमूल्य सुझाव हमें इस फेसबुक आईडी के माध्यम से भेज सकते हैं। आपके जो भी सुझाव हमारे पास आएंगे हम उन्हें अपने वीडियो और चैनल में इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करेंगे। तो ज़्यादा देर न करते हुए चलिए देखते हैं वीडियो और मिलते हैं वीडियो के बाद। विभाग का नाम है Centre for Development of Advanced Computing, C DAC, Delhi. पदों का विवरण और पदों की कुल संख्या है। प्रोजेक्ट एसोसिएट के पचास पद, प्रोजेक्ट इंजीनियर के चार सौ पद, project manager, programme manager, programme delivery manager, knowledge partner के पचास पद, senior project engineer, module lead, project lead के एक सौ पचास पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता पद के अनुसार निर्धारित की गई है। उम्मीदवार जो इस कॉलम में दर्शाई गई शैक्षणिक योग्यता को संबंधित विषयों में पूर्ण करते हों वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा, उम्मीदवार की ऊपरी आयु सीमा तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष, छप्पन वर्ष पद के अनुसार निर्धारित की गई है। पदों के लिए उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। पद के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को ऑनलाइन करना होगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि बीस जुलाई दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई है। पदों के लिए वेतनमान, उम्मीदवार को पद के अनुसार अच्छा वेतनमान दिया जाएगा। पूर्ण विवरण के लिए उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के संबंध में पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पी डी एफ फाइल का लिंक दे दिया गया है।
विभाग का नाम है parachute regiment training centre Bangalore. पदों का विवरण और पदों की कुल संख्या है। रसोईया का एक पद ये अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार के लिए आरक्षित है और सफाई वाले का एक पद ये आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है। पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता पद के अनुसार निर्धारित की गई है। उम्मीदवार जो ऊपर दिए गए पद के क्रमानुसार इस कॉलम में दर्शाई गई क्रमबद्ध शैक्षणिक योग्यता को और अनुभव को पूर्ण करते हों वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा, उम्मीदवार की न्यूनतम आयु अठारह वर्ष और अधिकतम आयु पच्चीस वर्ष और अट्ठाईस वर्ष पद के अनुसार निर्धारित की गई है। इन पदों के लिए उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क नहीं देना होगा। पद के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को ऑफलाइन करना होगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि इस विज्ञापन के साप्ताहिक रोजगार समाचार पत्र में प्रकाशन के बीस दिन के अंदर उम्मीदवार को आवेदन करना होगा। पद के लिए वेतनमान उम्मीदवार को पे मैट्रिक्स स्तर एक और स्तर दो सातवें वेतन आयोग के तहत वेतनमान दिया जाएगा, अर्थात उम्मीदवार को रुपए बेसिक अठारह हज़ार और बेसिक रुपए उन्नीस हज़ार नौ सौ पद के अनुसार वेतनमान देय होगा। पूर्ण विवरण के लिए उम्मीदवार साप्ताहिक रोजगार समाचार पत्र दो से आठ जुलाई दो हज़ार बाईस का विज्ञापन संख्या चौदह ओब्लिक दो पैंसठ का अवलोकन कर इस विज्ञापन के संबंध में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पी डी एफ फाइल का लिंक दे दिया गया है। विभाग का नाम है कैंटोनमेंट बोर्ड कामटी। पदों का विवरण और पदों की कुल संख्या है। ड्राफ्टमैन का एक पद ये सामान्य वर्ग के उम्मीदवार के लिए आरक्षित है। ऑपरेशन थिएटर नर्स का एक पद ये सामान्य वर्ग के उम्मीदवार के लिए आरक्षित है। कनिष्ठ लिपिक का एक पद ये अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवारों के लिए आरक्षित है और सफाई कर्मचारी का एक पद ये अन्य पिछड़ा वर्ग के उम्मीदवार के लिए आरक्षित है। पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता पद के अनुसार निर्धारित की गई है। उम्मीदवार जो इस कॉलम में ऊपर दिए गए पद के क्रमानुसार दर्शाई गई शैक्षणिक योग्यता को पूर्ण करते हों वो इन दिए गए पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा उम्मीदवार की आयु इक्कीस से तीस वर्ष के बीच में आवेदन के अंतिम दिन होनी चाहिए। आवेदन शुल्क उम्मीदवार को दो सौ रुपये डिमांड ड्राफ्ट के माध्यम से देना होगा। इन पदों के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को ऑफलाइन करना होगा।
आवेदन करने की अंतिम तिथि तीन अगस्त दो हज़ार बाईस निर्धारित की गई है। पदों के लिए वेतनमान उम्मीदवार को एस एक से लेकर एस दस अर्थात रुपए बेसिक पंद्रह हज़ार से लेकर बानवे हज़ार तीन सौ उम्मीदवार को वेतनमान दिया जाएगा। पूर्ण विवरण के लिए उम्मीदवार साप्ताहिक रोजगार समाचार पत्र दो जुलाई दो हज़ार बाईस के विज्ञापन संख्या चौदह ओब्लिक चौवालीस का अवलोकन कर इस विज्ञापन के संबंध में पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पी डी एफ फाइल का लिंक दे दिया गया है। विभाग का नाम है Defence Bio Engineering and Electromedical Laboratory Bangalore. पदों का विवरण है जूनियर रिसर्च फेलोज के पदों के लिए आवेदन आमंत्रित किए गए हैं। पदों की कुल संख्या है सात। पदों के लिए शैक्षणिक योग्यता और अनुभव पद के अनुसार निर्धारित किया गया है। उम्मीदवार जो इस कॉलम में दर्शाई गई शैक्षणिक योग्यता को पूर्ण करते हों वो इन पदों के लिए आवेदन कर सकते हैं। ये पद सीधी भर्ती के तहत भरे जाएंगे। पदों के लिए आयु सीमा, उम्मीदवार की ऊपरी आयु सीमा अट्ठाईस वर्ष आवेदन के अंतिम दिन होनी चाहिए। आवेदन शुल्क उम्मीदवार को कोई भी आवेदन शुल्क इन पदों के लिए नहीं देना है। पद के लिए पुरुष और महिला उम्मीदवार आवेदन कर सकते हैं। आवेदन उम्मीदवार को ऑफलाइन करना होगा। आवेदन करने की अंतिम तिथि साप्ताहिक रोजगार समाचार पत्र में इस विज्ञापन के प्रकाशन के पंद्रह दिन के अंदर उम्मीदवार को आवेदन करना होगा। पदों के लिए वेतनमान उम्मीदवार को रुपये इकतीस हज़ार और एच आर ए पद के अनुसार दिया जाएगा। पूर्ण विवरण के लिए उम्मीदवार विभाग की ऑफिशियल वेबसाइट पर लॉगिन कर इस विज्ञापन के संबंध में पूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस विज्ञापन की पी डी एफ फाइल का लिंक दे दिया गया है। आप दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस विज्ञापन के संबंध में संपूर्ण जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और वीडियो के बारे में कमेंट करना। नीचे कमेंट बॉक्स दिया गया है, आप इसमें अपना कमेंट टाइप कर सकते हैं। अगर आपका वीडियो के संदर्भ में कोई भी किसी तरह की आशंका है तो आप अपने मैसेज भी हमें भेज सकते हैं। ये फेसबुक आईडी का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया गया है, आप हमें मैसेज कीजिए। आपके जो भी मैसेज हमारे पास आएंगे हम उसका उत्तर आपको जल्द से जल्द देने की कोशिश करेंगे।
अंत में इस वीडियो को देखने के लिए और चैनल को ढेरों सारा प्यार देने के लिए मैं आप लोगों का तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूं और विनम्र निवेदन करना चाहूँगा कि आप लोग इसी तरह से चैनल को देखते रहिए और दूसरों के साथ में वीडियोज़ को शेयर करते रहिए। उम्मीद करता हूँ नेक्स्ट सप्ताह एक नई वीडियो के साथ मुझे आप लोगों से फिर से रूबरू होने का मौका मिलेगा। तब तक के लिए आप लोग जहाँ भी है खुश रहिए, सुरक्षित रहिए और स्वस्थ रहिए। Thank you.